ओए भड़वे ओए ओए उग्रवादी।
कभी भी किसी प्रकार का पार्टी विरोधी काम नहीं किया है।
बीएसपी सांसद दानिश अली को पार्टी से सस्पेंड कर दिया गया है।
ए उग्रवादी कटवे।
Ramesh Bidhuri stood up and told Danish Ali, ye bhadwa, ye katwa, no action has been taken.
उसके खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
ये आतंकवादी है, उग्रवादी है, ये मुल्ला आतंकवादी है।
चंद पूंजीपतियों द्वारा जनता की संपत्तियों की लूट के खिलाफ मैंने आवाज उठाई है और आगे भी उठाता रहूंगा।
कुंवर दानिश अली साहब उत्तर प्रदेश के अमरोहा से लोकसभा सांसद, कौन सी पार्टी? बहुजन समाज पार्टी, मायावती जी वाली, दलितों की मसीहा कभी हुआ करती थी। उन्होंने कुंवर दानिश अली साहब को पार्टी से निष्कासित कर दिया है। कल देर शाम एक चिट्ठी जारी की गई, चिट्ठी आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि कुंवर दानिश अली साहब को पार्टी विरोधी गतिविधियों में सम्मिलित होने के लिए बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है। आज कुंवर दानिश अली साहब एक इस तरह की स्टेज में है, भरे संसद में बीते 21 सितंबर को उनको भड़वा बोला गया, कटवा बोला गया, आतंकवादी बोला गया, ओए मुल्ले तुझे बाहर देख लूँगा, आतंकवादी बोला गया। इन शब्दों से नई संसद में उनको भारतीय जनता पार्टी के सांसद रमेश बिधूड़ी ने नवाजा था। पर अफसोस, रमेश बिधूड़ी के ऊपर कोई एक्शन करने की बजाय बहुजन समाज पार्टी ने, भारतीय जनता पार्टी ने, हमारे माननीय संसद ने इस तरह की कोई कार्रवाई रमेश बिधूड़ी के ऊपर नहीं की और जो जो जनता की आवाज़ बन रहे थे जो सांसद, एक एक करके उनको निपटा दिया गया है। कुंवर दानिश अली साहब हो गए, महुआ मोइत्रा होगी, संजय सिंह होंगे, ये वो नेता हैं जो जनता की आवाज़ बनकर संसद में गूंजते हैं। पर सत्ताधारी पार्टी की ठसक इतनी बढ़ गई है, देश की जनता को नफरत में झोंककर, देश में कैश स्कीम लाकर लोगों को शांत कराकर चुनाव के समय में जनता को इस तरह से ठगा जा रहा है कि जो भी चोर इस देश के संसाधनों का है उस चोर की तरफ इशारा करता है या उसको उजागर करता है। चंद पूंजीपति जो इस देश को लूट कर खा रहे हैं, इसको देश की जनता के सामने संसद भवन में रख रहा है, तो सत्ताधारी पार्टी को और उनके सहयोगी दल को यह कतई मंजूर नहीं। कुंवर दानिश अली साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मीडिया के सामने यही कहा कि मैं धन्यवाद करता हूं मायावती जी का जो उन्होंने मुझे टिकट दिया बहुजन समाज पार्टी से, अमरोहा की जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया और संसद में मैं पहुंचा। मैंने हमेशा पार्टी को आगे बढ़ाने का काम किया है, मैं किसी भी पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल नहीं हुआ। हाँ, जो पूंजीपति हमारे देश को लूट रहे हैं उनके लिए मैंने हमेशा से आवाज़ उठाई, अल्पसंख्यक समुदाय की आवाज़ उठाई और उठाता भी रहूँगा। अगर देश को लूटने वाले पूंजीपतियों के खिलाफ आवाज़ उठाना पार्टी विरोधी गतिविधि है तो मैं इसे जारी रखूंगा। सुन लीजिए दानिश अली साहब की वीडियो।
कि बहन कुमारी मायावती जी का हमेशा मैं शुक्रगुजार रहूंगा कि उन्होंने मुझे बहुजन समाज पार्टी का टिकट देकर के लोकसभा का सदस्य बनने में मेरी मदद की। कभी भी किसी प्रकार का पार्टी विरोधी काम नहीं किया है। चंद पूंजीपतियों द्वारा जनता की संपत्तियों की लूट के खिलाफ मैंने आवाज उठाई है और आगे भी उठाता रहूंगा। यदि ऐसा करना जुर्म है तो मैंने जुर्म किया है।
दानिश अली साहब लगातार प्रोटेस्ट कर रहे थे जब से संसद भवन के अंदर बीजेपी की पार्टी ने उनके लिए इस तरह के आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया था। उसके बाद होना तो ये चाहिए था कि बहुजन समाज पार्टी को बहुत ही सख्त लहजे में भारतीय जनता पार्टी को आईना दिखाना चाहिए था और रमेश बिधूड़ी को पनिश करवाना चाहिए था पार्टी के लेवल पर भी। पर आजकल ऐसा लग रहा है कि बहुजन समाज पार्टी मायावती जी भारतीय जनता पार्टी के आगे पूरी तरह से सरेंडर कर चुकी है। एक तरीके से रिमोट कंट्रोल बन गई है भारतीय जनता पार्टी का। और आज कुंवर दानिश अली साहब को जो जनता की आवाज़ बनकर संसद में गूंजते थे, उनको पार्टी से निष्कासित करना, और उसका क्या कारण है आप सबको पता है, क्योंकि वो लगातार अडानी भाई साहब की तरफ इशारा करते हुए नजर आते थे। तो अडानी के लिए तो राहुल गांधी को नहीं छोड़ा, संजय सिंह को नहीं छोड़ा, महुआ मोइत्रा को नहीं छोड़ा, तो कुंवर दानिश अली साहब को किस तरह से छोड़ देते। रिमोट कहीं से दबा और तुरंत एक्शन में आ गई मायावती जी और चिट्ठी जारी करके पूरे देश को एक तरीके से चौंका दिया गया कि ऐसी क्या पार्टी विरोधी गतिविधि इन्होंने कर दी कि देखिए इस तरह से इनको पार्टी से ही निष्कासित कर दिया गया। उस समय याद कीजिए जब संसद में इस तरह के लफ्ज़ों को इस्तेमाल इनके खिलाफ किया गया था, इनकी आंखों से आंसू निकल रहे थे, सिर फट रहा था इनका। उस समय पर कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी जी इनसे मिलने पहुंचे थे। राहुल गांधी के साथ इनकी फ़ोटो भी वायरल हुई थी कि देखिए एटलीस्ट इंडिया गठबंधन के लोगों ने आके सांत्वना दी है, इनके साथ खड़े हुए नजर आ रहे थे। महुआ मोइत्रा स्पीच दे रही थी, उनको बाहर निकाला गया तो उनके बगल में ही, परसों की ही तो बात है, उनके बगल में ही कुंवर दानिश अली साहब खड़े थे और महुआ मोइत्रा ने भी अपने स्पीच में कहा कि देखिए मेरे ऊपर इतनी जल्दबाजी में एक्शन ले लिया गया, संसद सदस्यता मेरी छीन ली गई, जबकि मेरी घटना से बाद में रमेश बिधूड़ी ने इन शब्दों का इस्तेमाल कटवा, भड़वा, उग्रवादी, आतंकवादी कुंवर दानिश अली साहब के लिए किया था, उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ।
ओए भड़वे, ओए ओए उग्रवादी, सिरे ले रहे हैं।
Let us please sit down.
sir, ए उग्रवादी, बोलने नहीं दूँगा कभी खड़ा होगा तो, ये बता रहा हूँ।
Danish, please.
ए उग्रवादी, कटवे, ये आतंकवादी है, उग्रवादी है, ये मुल्ला आतंकवादी है।
Take your seat. Eh, Bidhuri, if anything wrong, if anything wrong,
इसकी बात नोट करते रहना जी, बाहर देखो इस मुल्ले को।
देश की जनता की आवाज बनने वाले बेबाक सांसद जो तानाशाह सरकार के आगे झुके नहीं, उनके तलवे नहीं चाटे इन्होंने, जनता को सबसे आगे रखा। जो जनता ने इनको आशीर्वाद दिया था उनको एक तरीके से अपना राजधर्म समझकर अपने कार्यों का निर्वहन किया। आज सबके सामने पूरा देश देख रहा है, एक एक करके सबको निपटा दिया गया। कौन बची आवाज़? एक दो आवाज़ बची है, मनोज कुमार झा साहब हैं, वो बचे हैं, मेरे ख्याल से एक दो सांसद और बचे होंगे जो बोलते हैं कभी कभी। बाकी जो बेबाक सांसद थे, संजय सिंह थे, महुआ मोइत्रा, कुंवर दानिश अली साहब, इनको निपटा दिया गया। देश की जनता के पास इतना समय नहीं है कि लोकतंत्र को मजबूत करने वाले नेताओं के साथ आज क्रूरता हो रही है तो उनके साथ आकर खड़े हों। स्थितियां ऐसी पैदा कर दी गई हैं बड़े ही शेड्यूल तरीके से कि आज अगर काम नहीं करेंगे देश की जनता का कोई भी नागरिक तो कल खाने के लाले पड़ जाएंगे। उनको आज गलत हो रहे तरीके के जो इस लोकतंत्र का हनन इस देश में हो रहा है, उसके लिए देश की जनता के पास रोड पर उतरने का समय नहीं बचा है, बांध दिया गया है। महिलाओं को क्या किया गया है, कैश ट्रांसफर की स्कीम के साथ साथ बांधने की कोशिश की जा रही है। लोक लुभावने वादे, महिला पुरुषों के कंपेरिजन में वैसे ही सड़कों पर कम निकलती हैं और कई पुरुषों का एक वर्ग जिसमें नफरत पसंद लोग हैं, उनको नफरत की आंधी में धर्म का चश्मा उड़ाकर चुप करा दिया गया है। उन्हें इस तरह के काम राष्ट्रवादी नजर आते हैं। जो तानाशाह उठ रही आवाज को दबा रहा है, यही उनको असल हिंदुत्व और राजधर्म नजर आता है। और क्रूरता जब मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति के ऊपर हो तो भाई साहब तथा कथित नफरतबाज जो राष्ट्रवाद का हमेशा नारा देते हैं और मोदी जी को नए युग का पुरुष बताते हैं, उफ नहीं करते हैं ये लोग। इनको तो मज़ा आता है इस तरह के मुस्लिम सांसदों के जब निष्कासित किया जाता है तो सोशल मीडिया पर कोई चीज़ें घूम रही है, नफरतबाज बड़ी खुशी मना रहे हैं कि देखिए रमेश बिधूड़ी ने बिल्कुल सही कहा था और अब उसका दूसरी तरफ से भी इलाज बिल्कुल पक्का कर दिया गया है। ये है आज के हमारे देश की वर्तमान की स्थिति। बहुत कम राजनीतिक पार्टियां ऐसी बची हैं आज के दिन जो मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति को टिकट देकर लोकसभा में भेजती हैं, राज्यसभा में भेजती हैं। और आज के इस वातावरण में जब सत्ताधारी पार्टी जो बहुमत लेकर बैठी है केंद्र में, एनडीए जिसको बोलते हैं, वो खुद तो मुस्लिम समुदाय के लोगों को संसद में पहुंचाने से रही, एक भी सांसद को नहीं पहुंचा रही, नहीं उनको टिकट देने के लिए खुश है, तो उनकी सहयोगी जितनी भी है उनको भी सरेंडर करने का एक तरीके से आदेश देती हुई नजर आ रही हैं कि तुम भी एक मुसलमान को लोकसभा में पहुंचाने की जरूरत मत करना। क्यों? क्योंकि अल्पसंख्यक समुदाय की आवाज़ उठाएगा और इनकी राजनीति चल रही है अल्पसंख्यक समुदाय को कुचलने की, तो विरोधाभास तो संसद में ही हो जाएगा और इनको नफरत को ले जाना बिल्कुल जड़तों तक, तो फिर कैसे संभव हो पाएगा? देश की जनता, आम जनता के पास समय नहीं। एक एक टुकड़ों में जिस तरह से लोकतंत्र को खत्म किया जा रहा है, परसों किया गया महुआ मोइत्रा को, कल किया गया कुंवर दानिश अली को, एक बार राहुल गांधी को किया गया, संजय सिंह जेल में सड़ रहे हैं। जनता नहीं आ सकती बार बार सड़क पर। इनका इलाज एक ही तरीके से संभव है, अपने अपने लोकसभा क्षेत्र की जनता, अमरोहा की जनता को अब तय करना है कि जो आवाज़ बनकर संसद भवन में गूंजती थी, जिसने कभी सौदेबाजी नहीं की, जिसने बड़े बड़े पूंजीपतियों के खिलाफ जमकर अपना राजधर्म निभाते हुए सवाल पूछा, असल परतें उखेड़ी, सत्ताधारी पार्टी की तानाशाही की जो प्रक्रिया है उसको सबके सामने उजागर करके रखा, वो एक एक नेता, चाहे वो महुआ मोइत्रा हो, संजय सिंह हो, राहुल गांधी हो, चाहे ये हमारे भाई साहब हैं कुंवर दानिश अली साहब हों, ये हों, इनके लोकसभा क्षेत्र की जनता की जिम्मेवारी बनती है कि जब उनको वोट डालने का समय मिले तो सत्ताधारी पार्टी को आईना दिखाएं कि तुम्हारी असल औकात ये है। यही एकमात्र रास्ता, और कोई रास्ता नहीं। महुआ मोइत्रा को निष्कासित कर दिया गया है। अगले चुनाव में महुआ मोइत्रा को अगर और बलशाली वोट बैंक मिलता है, कुंवर दानिश अली साहब को मिलता है, संजय सिंह को मिलता है, राहुल गांधी को मिलता है, तो यही एकमात्र निर्देश जनता की तरफ से है कि हाँ, हम तुम्हारी नफरत की राजनीति में फंसने वाले नहीं हैं। हमारी वोट जो लेता है और सही को सही कहता है, जनता की आवाज़ बनता है, जनता जनार्दन को सिर माथे पर रखता है, उनके दिए हुए आशीर्वाद को, वही नेता हमें चाहिए। नफरत करने वाले और फर्जी राष्ट्रवाद और फर्जी हिंदुत्व का कार्ड खेलने वाले लोग, तानाशाही प्रकृति के लोग, देश को पूंजीपतियों को हाथों बेचने वाले लोग हमें नहीं चाहिए। देखना होगा अमरोहा की जनता आगे आने वाले समय क्या करेगी और इस तरह की चीज़ें चलती रहेगी। तमाम आवाज़ें उठने वाली थी, लगभग लगभग बंद हो गई हैं। आपकी राय क्या है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।